नमस्कार दोस्तों, welcome you all SURBHISTUDYIQ। दोस्तों आज हम बात करेंगे current affairs 7 August 2022 के बारे में। देखिए यहाँ पर 7 अगस्त है, 6 नहीं है, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं 7 अगस्त की महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में, ठीक है। चलिए बात करते हैं आज का पहला क्वेश्चन जो है उसकी। देखिए पहला क्वेश्चन दे रखा है, सही मिलान चुनिए। भारत का सबसे बड़ा शॉपिंग फेस्टिवल 2023 आयोजित किया जाएगा। आगे दे रखा है जयपुर। उसके बाद नेक्स्ट है डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 गांधीनगर। नेक्स्ट है पांचवा global film tourism conclave GFTC, यह है मुंबई। आगे क्या है, विश्व स्तरीय भारतीय विरासत संस्थान की स्थापना की जाएगी, तो यहाँ पर है बीकानेर। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके ऑप्शंस की, उसके बाद बात करेंगे इसके आंसर की, ठीक है। पहला ऑप्शन जो है यहाँ पर क्या है, रॉन्ग है ये। तो फेस्टिवल जयपुर में आयोजित नहीं किया जाकर कहाँ पर है ये, ये है दिल्ली में, ठीक है। कहाँ पर है, दिल्ली में, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट है डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022, ये है गांधीनगर, ये राइट है यहाँ पर। इसके बाद नेक्स्ट है पांचवा global film tourism conclave GFTC Mumbai, तो ये भी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्या है, विश्व स्तरीय भारतीय विरासत संस्थान की स्थापना की जाएगी, तो बीकानेर नहीं है यहाँ पर, क्या है यहाँ पर, नोएडा, ठीक है, ओके। एक कुछ अन्य महत्वपूर्ण फैक्ट है। देखिए जो चंद्रशेखर आजाद जी है उनकी भव्य प्रतिमा कहाँ पर लगाई गई है अभी, भोपाल एमपी में, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है अल्लूरी सीताराम राजू, सीताराम राजू, इनकी कांस्य प्रतिमा कहाँ पर लगाई गई है, भीमावरम, भीमावरम आंध्र प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए निम्न में से कौन सी पनडुब्बी प्रोजेक्ट 75 का हिस्सा नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शंस दे रखे हैं I N S Kalvari, I N S Vagir, I N S Udaygiri और आई एन एस करंज। तो देखिए यहाँ पर I N S Kalvari, I N S Vagir और आई एन एस करंज, ये तीन तो किसका हिस्सा है, प्रोजेक्ट 75 का हिस्सा है। अब आप समझिए प्रोजेक्ट 75 जो है ये किसका वेंचर है, ये भारत और फ्रांस का। इसके तहत भारत ने कितनी पनडुब्बियों का निर्माण किया है, 6 पनडुब्बियां। वो कौन कौन सी है, देखिए आईएनएस करंज, नेक्स्ट है आईएनएस खांडेरी, ठीक है, नेक्स्ट है आईएनएस कलवरी, उसके बाद है आईएनएस वेला, उसके बाद आईएनएस वागसीर, और नेक्स्ट है आईएनएस, और एक है वागीर, आईएनएस वागीर, ठीक है, वागीर, ओके। तो छह पनडुब्बी हैं, देखिए आपको याद रखना है, ट्रिपल के, करंज, खांडेरी और कलवरी, उसके बाद ट्रिपल वी, वेला, वागीर और वागसीर। तो ये आसानी से आपको याद हो जाएगी, ट्रिपल के और ट्रिपल वी. तो यहाँ पर आईएनएस उदयगिरी जो है ऑप्शन के अंदर, या आईएनएस उदयगिरी इसका हिस्सा नहीं है, ये किसका हिस्सा है? प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट 17 ए। देखिए बात करते हैं प्रोजेक्ट सेवनटीन, सेवनटीन ए, इसके अंदर कौन सी है? आईएनएस उदयगिरी, ओके। उसके बाद नेक्स्ट है प्रोजेक्ट 15, इसमें कौन सी है? आईएनएस सूरत। ये आईएनएस उदयगिरी क्या है? एक युद्धपोत है, ठीक है, युद्धपोत। इसका निर्माण कहां पर किया गया था? मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, कहां पर है? मुंबई के अंदर, ओके। इसका उद्घाटन कब हुआ था? 17 मई 2022 को, ठीक है। ये क्या है? एयरक्राफ्ट है, है ना, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट मैंने बात की थी आईएनएस सूरत की, आईएनएस सूरत, ये भी क्या है? ये भी एक एयरक्राफ्ट है, ओके। इसका भी निर्माण कहाँ हुआ था? मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में, ठीक है। और ये किसका हिस्सा है? प्रोजेक्ट 15 जो है उसका हिस्सा, ठीक है। तो याद रखना है, बेसिकली जो उदयगिरी है वो किसका हिस्सा है? 17 ए का, और यहाँ पर सूरत किसका हिस्सा है? प्रोजेक्ट 15 का। तो ये भी आपको याद रखना है। और तीन मिसाइलें जो, अ, पनडुब्बी है जो कौन कौन सी है? कलवरी, खांडेरी और करंज, उसके बाद वेला, वागीर और वागसीर, ठीक है। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है, ट्रिपल के और ट्रिपल वी. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, सही मिलान चुनिए। राजस्थान का पहला सैंड आर्ट पार्क पुष्कर, देश का सबसे बड़ा अत्याधुनिक पंचकर्म केंद्र जोधपुर, तंत्रिका विज्ञान संस्थान राजस्थान जयपुर। उसके बाद नेक्स्ट है, राजस्थान का दूसरा हैंगिंग ब्रिज त्रिवेणी पर डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच में सोम, माई और जाकम नदियों का संगम है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शंस जो है उनको देख लेते हैं एक बार। पहला क्या दे रखा है, पहला सैंड आर्ट पार्क, ये कहाँ पर है, पुष्कर दे रखा है यहाँ पर, तो ये राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कौन सा, पुष्कर, ठीक है। नेक्स्ट है देश का सबसे बड़ा अत्याधुनिक पंचकर्म केंद्र, ये क्या है, जोधपुर, तो ये भी राइट आंसर है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद है तंत्रिका विज्ञान संस्थान राजस्थान जयपुर, तो ये न्यूरोसाइंस जो सेंटर है ये कहाँ पर है, ये है जोधपुर के अंदर, जयपुर में नहीं है, ठीक है, कहाँ है, जोधपुर के अंदर। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है राजस्थान का दूसरा हैंगिंग ब्रिज त्रिवेणी पर डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच में सोम, माई और जाकम नदियों का संगम है, तो ये भी यहाँ पर राइट आंसर है। आपको पता होगा पहला कहाँ पर है, कोटा में, नदी कौन सी है, चंबल नदी पर, ठीक है। और ये दूसरा कहाँ बन रहा है, यहाँ पर त्रिवेणी पर, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कांतार ब्रांड्स 2022 के अनुसार भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन सा है? तो देखिए ऑप्शंस दे रखे टीसीएस, इंफोसिस, रिलायंस, एलआईसी, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर जो क्या है वो है टीसीएस। अब बात कर लेते हैं इन सारी कंपनीज के बारे में, ठीक है। पहला दे रखा है टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसीज सर्विसेज, ठीक है। बात करके करें इसके हेडक्वार्टर की, कहां पर है, मुंबई में, ओके। उसके बाद इसके सीईओ कौन है, कौन है, राजेश गोपीनाथ, ओके। ये भी आपको नोट कर लेना है क्योंकि कई बार डायरेक्टली ये क्वेश्चन अपने से पूछ लिए जाते हैं कि इस कंपनी का सीईओ कौन है, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। बात करते हैं टीसीएस जो कंपनी है उसके स्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, 1 अप्रैल 1968 को, ठीक है। किसने की थी, फकीर चंद कोहली और जेआरडी टाटा ने, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और हाल ही में क्या हुआ, ये एक पॉइंट छियानवे लाख करोड़ रुपए की रेवेन्यू के साथ में भारत का सबसे मोस्ट वैल्यूएबल ये कांतार ब्रांड के अनुसार क्या बन गया, ब्रांड बन गया, ठीक है, मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड, ओके। तो बात करते हैं ये जो कांतार ब्रांड लिस्ट थी उसमें पहला नंबर किसका था अपने इंडिया में, टीसीएस का। दूसरा किसका था, एचडीएफसी जो बैंक है उसका। उसके बाद तीसरा किसका है, एलआईसी का।
तो ये टीसीएस जो है वो वर्ल्ड के अंदर फोर्टी सिक्सवीं रैंक पर था, ठीक है, और इंडिया में फर्स्ट रैंक पर है। उसके बाद नेक्स्ट एचडीएफसी और थर्ड कौन सा है? एलआईसी। और कर्मचारियों की बात करें तो इस टीसीएस में लगभग छह लाख से भी अधिक कर्मचारी वर्तमान में काम कर रहे हैं, जो कि एक बहुत ही लार्जेस्ट वर्किंग एम्प्लॉइज कंपनी है, ठीक है। उसके बाद ने-, नेक्स्ट क्या दे रखा है यहाँ पर? इन्फोसिस। इसकी स्थापना कब हुई थी? दो जून उन्नीस सौ इक्यासी को। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? बेंगलुरु में। आपको पता होगा अधिकतर जो मल्टी टेक कंपनीज है उनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई या फिर बेंगलुरु के अंदर। फाउंडर कौन है इसके? नंदन नीलेकणी और नारायण मूर्ति, नारायण मूर्ति, ओके। और इसके वर्तमान सीईओ कौन है? सलील पारेख, ओके। तो बेसिक जानकारी ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं रिलायंस की। स्थापना किसने की थी? धीरूभाई अंबानी ने। और कब की थी? आठ मई उन्नीस सौ तिहत्तर को, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में। और इसके अभी वर्तमान में ओनर कौन है? वो है मुकेश अंबानी, ठीक है, मुकेश अंबानी वर्तमान में इसके रिलायंस के ओनर है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? एलआईसी। और एलआईसी आप, अ, सब जानते होंगे, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। एलआईसी फुल फॉर्म क्या है? Life insurance company. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? एक सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में। और इसका ओनर कौन है? ओनर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। एलआईसी कोई प्राइवेट कंपनी नहीं है, ठीक है, ये गवर्नमेंट पेरेंट्स कंपनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर के नाम पर रखा गया? तो ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पर सचिन तेंदुलकर, सुनील गावस्कर, सौरव गांगुली और कपिल देव। तो इसका राइट आंसर क्या है? वो है सुनील गावस्कर। अब आपको पता होगा सुनील गावस्कर का क्या योगदान था जिसकी वजह से ये इंग्लैंड का जो लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड है इसका नाम इनके नाम पर रखा गया है। देखिए सबसे पहले तो ये लीसेस्टर जो ग्राउंड है इसका स्वामित्व किसके पास में? भारतीय क्रिकेट क्लब के पास, ठीक है। जो भारत का स्पोर्ट्स क्रिकेट क्लब है उसके पास में इसका स्वामित्व है। अब आपको पता होगा ये जो सुनील गावस्कर है, इन्होंने क्रिकेट को एक निश्चित ऊंचाई पर ले जाने में इनका एक अहम योगदान है, जिसके कारण इस हाल ही में जो लीसेस्टर ग्राउंड है इसका नाम इनके नाम पर रखा गया है। देखिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी है किसके बारे में, सुनील गावस्कर के बारे में। इनका जन्म कब हुआ था? टेंथ ऑफ मई 1949 को। इन्हें किस नाम से जाना जाता है? Little master. और आपको पता होगा लिटिल मास्टर जो नाम किसने दिया था नाइनटीन सेवेंटीज में ये जब खेल रहे थे, जब तब जो कमेंटेटर थे उन्होंने इनका नाम लिटिल मास्टर रख दिया, ठीक है, क्योंकि इनकी जो हाइट थी वो कम थी और इनका जो खेलने का जो कौशल था वो बेहत-, बेहतरीन था, ठीक है। और ये एकमात्र पहले क्रिकेटर है जो टेस्ट मैच में, टेस्ट मैच में, टेस्ट मैच में कितने रन बनाए इन्होंने? दस हजार रन। दस हजार रन बनाने वाले ये पहले क्रिकेटर है किसमें? टेस्ट मैच में। और 108 जो कैच है वो भी रिकॉर्ड इनके नाम पर है, ठीक है। नेक्स्ट कौन है? सचिन तेंदुलकर। कुछ जानकारी इनके बारे में भी जान लेते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? 24 अप्रैल 1973। और कहाँ हुआ था? मुंबई में। पत्नी कौन है इनकी? अंजलि। अब मैंने पत्नी का नाम क्यों लिखा है यहाँ पर? क्योंकि एक बार आरएस के अंदर ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया था सचिन तेंदुलकर की जो पत्नी है उनके बारे में, ठीक है। इनको अवार्ड कौन-कौन से प्राप्त हो रखे हैं? भारत रत्न, उसके बाद पद्मश्री और पद्म विभूषण भी इनको मिल चुका है। नेक्स्ट है कपिल देव। कौन है? कपिल देव। कुछ जानकारी इनके बारे में देख लेते हैं। जन्म कब हुआ इनका? सिक्स ऑफ जैन 1959, ठीक है, 6 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को। और कहां पर हुआ? चंडीगढ़ में। ओके, रिकॉर्ड की बात करें तो इन्होंने क्या किया था 1983 के अंदर इन्होंने 175 रन की धुआंधार पारी खेली थी इन्होंने, ठीक है, जो कि एक विश्व रिकॉर्ड था। I hope आपको ये अच्छे से समझ, समझ आया होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुनील गावस्कर। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए हाल ही में किस राज्य की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया है? तो देखिए ऑप्शन है यहाँ पर बिहार, यूपी, राजस्थान और एमपी। इसका राइट आंसर जो क्या है? बिहार। देखिए नाइनटीन सिक्सटी, अ, सिक्सटीन में यहाँ के जो प्रोफेसर थे, कॉलेज प्रोफेसर, उन्होंने इस वेधशाला की स्थापना की थी। किसकी? एस एस कॉलेज। ओके, और कहाँ पड़ती है? मुजफ्फरपुर में। ठीक है, कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें बिहार के बारे में। यहाँ के सीएम कौन है? नीतीश कुमार। ओके, राज्यपाल कौन है यहाँ पर? कौन है? फागू चौहान। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या है? लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा की सीटें। तो लोकसभा कितनी है यहाँ पर? चालीस सीटें। उसके बाद राज्यसभा की सीटें कितनी है यहाँ पर? सोलह और दो सौ तैंतालीस यहाँ पर विधानसभा की सीटें हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं ऑप्शंस की। तो यहाँ पर देर का यूपी। अब कुछ जानकारी यूपी के बारे में भी देख लेते हैं। यूपी को राज्य का दर्जा कब मिला था? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ठीक है, यहाँ के सीएम कौन है? योगी जी, यानी आदित्यनाथ। ठीक है, राज्यपाल कौन है यहाँ पर? आनंदीबेन, आनंदी बेन पटेल। ठीक है, राजधानी आप सबको पता होगी, लखनऊ। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कितने हैं यहाँ पर? सेवेंटी फाइव। अब यहाँ पर लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा की सीटें कितनी कितनी है? लोकसभा अस्सी सीटें, उसके बाद विधानसभा की चार सौ तीन सीटें और राज्यसभा की थर्टी वन। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। लोकसभा अस्सी, विधानसभा चार सौ तीन और राज्यसभा इकतीस सीटें। ठीक है, और आपको पता होगा जनसंख्या में पहले नंबर पर है और क्षेत्रफल में चौथे नंबर पर है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले ऑप्शन की तरफ, एमपी। ठीक है, एक नवंबर सन दो हज़ार से पहले जो एमपी है वह भारत का सबसे बड़ा राज्य था, लेकिन जब छत्तीसगढ़ का इससे विघटन हुआ तो ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य बन गया। ठीक है, तो वर्तमान में कौन है सबसे बड़ा राज्य? राजस्थान, अकॉर्डिंग टू एरिया। राजधानी क्या है? भोपाल। उसके बाद स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। ठीक है, और राज्यपाल मंगूभाई छगन भाई पटेल। सीएम पता आपको? शिवराज सिंह चौहान।
ये भी आपको नोट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है? अपना राजस्थान, ठीक है। तो देखिए सीएम हो गए अशोक गहलोत, राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र, और chief justice, justice of high court कौन है? एस एस शिंदे, ठीक है। राज्य कब बना था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। उसके बाद देखिए लोकसभा, विधानसभा, सॉरी राज्यसभा और विधानसभा। लोकसभा की 25 सीटें यहाँ पर, राज्यसभा की 10 सीटें और विधानसभा की 200 सीटें, ठीक है। राज्य नृत्य आपको पता होगा घूमर। राज्य पक्षी क्या है? गोडावण। राज्य फूल क्या है? रोहिड़ा। और राज्य वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी, ठीक है। और खेल की बात करें तो कौन सा? बास्केटबॉल, ठीक है, बास्केटबॉल। ये सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पर नोट करा दी है, आप अच्छे से इनको नोट कर लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? एमपी, ठीक है। हमने बात कर ली एमपी के बारे में पीछे। नेक्स्ट क्या है, हाल ही में भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन पदभार ग्रहण करेंगे? तो ऑप्शन दे रखे हैं justice U Lalit, Tirath Singh, S S Mundra, B V Doshi. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Justice U U Lalit. Tirath Singh बताओगा आपको टी एस ठाकुर, जो 2017 तक ये अपने चीफ जस्टिस थे। अब एस एस मुंद्रा कौन है? एस एस मुंद्रा कौन है? बी एस ई के चेयरपर्सन। बी एस ई क्या है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। उसके बाद बीवी दोषी, बीवी दोषी जो है वो इंडियन आर्किटेक्ट है और इनको 2018 का, 2018 का कौन सा अवार्ड मिला इनको? प्रित्जर अवार्ड, ठीक है। जो कौन सा अवार्ड है? पत्रकारिता का, ठीक है, प्रित्जर अवार्ड, ये भी इनको मिल चुका है। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। तो सेशन को अपने साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिए, ठीक है, ताकि न्यूली अपडेट आपके साथ-साथ आपके साथियों को भी प्राप्त हो सके, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।